Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए आज की खास अपडेट को लेकर। जैसा कि आप सभी को पता है कि आजकल आपके HPU के पीजी एग्जामिनेशन चले हुए हैं, जिसमें कि पिछले कल भी एक अपडेट आई थी, आपका जो एक डेट शीट है उसमें चेंज आई थी, लेकिन आज एक और से नोटिफिकेशन आई है जिसमें एक सब्जेक्ट का जो एग्ज़ाम है यहाँ पे पेपर है वो एक्सटेंड कर दिया गया है। फिलहाल डेट भी अभी मेंशन नहीं की गई है यहाँ पे। पिछले कल जो आपका अपडेट आई थी MA एजुकेशन के रिगार्डिंग थी वो, लेकिन उसने बहुत सारे स्टूडेंट्स के बीच में कन्फ्यूज़न क्रिएट कर दिया। बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे, पोस्ट पे भी बहुत सारे जो कमेंट्स आ रहे थे। देखिए, सिंपल सी बात ये थी कि आप लोगों ने शायद वो जो नोटिफिकेशन हमने अपलोड की थी वो अच्छे से नहीं फिल की थी, या फिर आपको समझ वो अच्छे से नहीं आई थी। कुछ एक कैंडिडेट को जो लगातार मैसेजेस कर रहे थे, वो मैंने उसके रिगार्डिंग फिर सुबह आज सुबह पोस्ट भी डाली थी कि क्या चेंजेस हुआ है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ये पूछ रहे थे कि, कि क्या सभी जो डेट शीट है वो चेंज हो गई है, क्या पेपर सभी एक्सटेंड हो चुके हैं। तो सभी एक्सटेंड नहीं हुए हैं, बाकी सभी एग्ज़ाम आपके एज इट इज़ जैसे थे वैसे ही चले हैं। पिछले कल जो नोटिफिकेशन आउट हुई थी वो हुई थी आपकी MA एजुकेशन के रिगार्डिंग। जैसे आपकी बीएड होती हैं वैसे ही आपका डिस्टेंस में MA एजुकेशन भी आप कर सकते हैं और रेगुलर भी कर सकते हैं। तो उस तरह का एक कोर्स रहता है MA एजुकेशन का। आप MA को सिर्फ MA एजुकेशन को आप नॉर्मल MA ना लें तो MA एजुकेशन जैसे आप ma हिंदी इंग्लिश किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में कर रहे हैं तो उसी तरह से आपका MA एजुकेशन भी होता है। तो उसकी जो डेट शीट है वो चेंज कर दी गई थी और उन उसको एक्सटेंड कर दिया गया था आपका फरवरी के लिए। तो यहाँ पे भी एक इशू यही है, यहाँ पे आपका MA का ही एक सब्जेक्ट आपका MA या MSc आप मान सकते हैं मैथमेटिक्स, इसको प्राइवेट भी कर सकते हैं, रेगुलर भी कर रहे होंगे स्टूडेंट्स। तो ये इसमें भी चेंज हुआ है। आपका जो पेपर है, पेपर कोड एम तीन सौ एक जो है आपका वो चेंज कर दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये सभी semester one two three four semester issued जो आपकी डेट शीट आई थी दो बारह दो हज़ार तेईस को, उसमें जो आपका थर्ड सेमेस्टर में ये आपका पेपर पड़ता है। कोर्स नंबर आपका एम थ्री जीरो वन है, टाइटल है आपका कॉम्प्लेक्स एनालिसिस वन। तो ये आपका शेड्यूल जो आपका कल इसका एग्ज़ाम होना था तेरह तारीख को, वो एक्सटेंड कर दिया गया है और अभी इसके लिए आपकी डेट नहीं जारी की गई है। नई डेट इसके लिए जैसे ही आएगी वो आपको मेंशन कर दी जाएगी। अब ये जो तो आपके बाकी थर्ड सेमेस्टर है यहाँ पे ज़्यादा कन्फ्यूज़न इसलिए नहीं रहेगी क्योंकि जो फ्रेश वाले कैंडिडेट हैं उनका ये एग्ज़ाम आपका आज हो चुका है, बारह तारीख को उनका एग्ज़ाम था। बच्चे कौन है? बच्चे वो है जो जिनने सेकंड सेमेस्टर से अपना MA स्टार्ट की थी, तो उनका लास्ट बचता है फर्स्ट सेमेस्टर, तो उनका ये एग्ज़ाम अभी नहीं होगा। ये आपका आगे जब इसके लिए अलग से डेट शीट आएगी तो तब आपका ये एग्ज़ाम लिया जाएगा, या फिर कोई आपके रीअपियर है तो भी ये आपका एग्ज़ाम आगे ही एक्सटेंड हो गया है, तो आप नहीं दे सकते, चाहे आप रेगुलर कर रहे हैं, चाहे आप प्राइवेट कर रहे हैं, चाहे आप इक्वल से कर रहे हैं, जैसे मर्जी कर रहे हैं, आपका ये एग्ज़ाम कल जो होना था वो अब कल नहीं होगा। तो क्योंकि बहुत सारे जो व्यूवर्स हैं हमारे वो लगातार कमेंट करते रहते हैं, खासकर जो प्राइवेट कर रहे होते हैं उन्हें ज़्यादा कन्फ्यूज़न होती है। तो सबसे पहले मैं एक बात आप सभी के लिए क्लियर कर दूं, एक तो आप वीडियो को पूरा देखा करें ताकि आपकी जितने भी डाउट है वो क्लियर हो सके अच्छे से। और दूसरी बात यह है कि जो डेट शीट आती है, चाहे आप रेगुलर कर रहे हो, चाहे आप प्राइवेट कर रहे हो, चाहे आप इक्डोल से कर रहे हो, डेट शीट आपकी सभी की सेम रहती है, जो भी है वो सेम है। चेंज इसमें ये है कि एक आपका ओल्ड सिलेबस है और दूसरा आपका C B C C B C S system जो आपका नया सिस्टम है उनके लिए अलग से डेट शीट है, और जो आपके पुराने बैचेज चले हैं उनके लिए अलग से डेट शीट है। बस इतना सा डिफरेंस है, क्योंकि आज भी मैं देख रहा था कि एच पी यू में ऐसे कैंडिडेट भी पहुंचे थे जिनका कल एग्ज़ाम था, लेकिन वो आज ही पहुंचे थे, वो ओल्ड सिलेबस के कैंडिडेट थे। तो ऐसा आप ना करें, आप अपनी डेट शीट को देख लें, क्योंकि जितना पॉसिबल हो पाता है हम मैसेज का रिप्लाई भी मैं पूरे पूरे देने की कोशिश करता हूँ, कमेंट बॉक्स में भी मैं रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन कई बार बिजी भी होते हैं और कई बार दिखता भी नहीं है कमेंट, तो इस कारण से रिप्लाई भी नहीं हो पाते हैं। तो उस वजह से आप उसके लिए हम आपसे माफ़ी चाहेंगे। बाकी मैं वीडियो में पूरी पूरी क्लियर करने के आपके जितने भी डाउट रहते हैं उसको पूरी क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। सभी वीडियो में मैंने पहले भी बताया था आपको कि दो डेट शीट जारी हुई है, जिसमें आपकी एक ओल्ड कैंडिडेट के लिए है, दूसरी आपकी सी बी सी एस के लिए है। तो अगर आपका न्यू है, फ्रेश है आपका, तो आपके लिए ये डेट शीट रहने वाली है। अगर आपका पुराने से चला हुआ है और लास्ट सेमेस्टर आपका फर्स्ट सेमेस्टर बचता है तो आपके लिए पुराने वाली डेट शीट रहेगी, जिसमें आपका एक दो तीन चार सेमेस्टर ऊपर नजर आएगा। जो सी बी एस सी वाली है उसमें सी बी सी एस ऊपर नजर आएगा आपको लिख के। तो ये चेंजेस हुए हैं, एक आपकी एम ए एजुकेशन की चेंज हुई है डेट शीट और दूसरी आपकी M A M S C mathematics की। बाकी कोई चेंज नहीं है, बाकी एग्जाम आपके एज इट इज़ चलेंगे। बाकी कोई अपडेट आता है नया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको हर अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। तो बस अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।